को नमस्कार इस वक्त कोरोना की वज़े से पूरी दुनिया एक संकट के दौर से गुजर रही है हमारे पैरेंट्स ने हमारे ग्रांट पैरेंट्स ने शायद कभी भी ये दौर नहीं देखा इतना बड़ा इतना बुरा इतना इस वक्त पूरी दुनिया में आया हुआ है हम सब को, सरकार को, कॉर्परेट को, प्राइवेट सेक्टर को, एंजियोज को, सुसाइटी को, सारे लीडर्स को, सब को बहुत कमपेशनेट हो के काम करना है अभी. दिल् picture भी बहुत मेंट के साथ में और बहुत फुक फुक के एक एक कदम रखके, इस कोरोना के खिलाफ लडाई में लड रही है. सरकार सब को फरी राशन दे रही है, करीब नब्बै लाख लोगों को फ़िर राशन दे रही है. उसके अलावब दस लाख लोगों को रोजाना लंच और डिनर कराया जा रहा है कई लाख लोगों को मॉनिटरी सपोर्ट उनके अकाउंट में पहुँचाई गई है कोरोना की वज़े से दो सेक्टर सबसे ज़्यादा प्रभावित हो रहे है एकोनोमी और एजुकेशन एकोनोमी के फ्रेंट पर भी बहुत सारे काम हो रहे हैं लेकिन आज एजुकेशन पर मैं बात करने के लिए आपके भी जाया हूँ और एजुकेशन में गौर्मेंट स्कूल के बच्चों के लिए सरकार ने जो दिल्ली के गौर्मेंट स्कूल में पढ़ते हैं, उन बच्चों के लिए सरकार ने online classes शुरू कर दी है, उन्हों ने उसमें on phone classes ली जा रही है, online classes ली जा रही है और भी कई mediums के माध्यम से classes ली जा रही है और लेने की तैयारी है प्राइवेट स्कूल के बारे में मैं कहना चाहता हूँ कि प्राइवेट स्कूल दिल्ली में और भारत में पूरे देश में कंपनियों द्वारा नहीं चलाए जाते हैं ट्रस्ट द्वारा चलाए जाते हैं संस्थाओं द्वारा चलाए जाते हैं यह माना जाता है कि private school इस कानून में यह माना गया है कि private school जो लोग चलाएंगे और जो private school जो संस्थाइं चलाएंगी वो profitable संस्थाइं नहीं होगी, वो charitable संस्थाइं होगी, वो trust होगी. तो ऐसे में मुझे अब कई जगे से शिकायत मिल रही है, सरकार को शिकायत मिल रही है कि कुछ स्कूल बढ़ा चड़ा के फीस चार्ज कर रहे हैं सरकार से अनुमती लिए बिना बहुत सारे स्कूलों ने फीस बढ़ा दी है कई जगे से शिकायत मिल रही है की बहुत सारे सकूल tuition fees के अलावा और भी कई तरेकी fees चार्ज कर रहे हैं अन्योनल चार्जिज ले रहे हैं transportation fees ले रहे हैं जबकि अब तो transportation पर कोई खर्चा भी नहीं हो रहा पूरे पूरे quarter की फीस माग रहे हैं बहुत सारे स्कूल्स कई स्कूलों के बारे में शिकायथ मिली है कि उन्होंने अगर किसी बच्चे ने फीस नहीं दी है तो अपने यहां online classes बंद करा दी है उन बच्चों की online classes facilities बंद कर दी है तो इतना नीचे किरने की ज़रूत नहीं है private schools को आप सब लोग एक trust के जरीए चलते हैं एक संस्था के दौरा चलते हैं और उसमें आपका basic mandate है कि आप समा सिवा करेंगे ऐसे में किसी बच्चे की फीस ना देने की वज़े से उसको उसका नाम online classes तक से हटा देना यह तो ठीक नहीं है तो इसके बाद इन सारी चीज़ों के बाद इन सारी शिकायतों के अध्यन के बाद में सरकार ने एक फैसला लिया है आज और अभी एक आदेश जारी किया है थोड़ी देर पहले जिसमें माने मुख्यमंत्री जी के आदेश पर यह ने लिया गया है कि किसी भी private school को वो चाहे सरकारी सारकारी जमीन पर चल रहा हो या गैर सरकार जमीन पर private जमीन पर चल रहा हो उसको फीस बढ़ाने की जाज़त ने दी जाएगी सरकार से पूछे बिना कोई भी private school feeUST नहीं बढ़ा सकता वो चाहे प्रवेट जमीन पर चल रहा हो या government जEMीन पर चल रहा हो दूसरा कोई भी स्कूल तीन महीने की फीज डिमांड नहीं करेगा केवल ट्यूशन फीज डिमांड करेगा वो भी महीना वार लेंगे कोई स्कूल पेरेंट्स को तीन तीन महीने की फीज नहीं चार्ज करेगा इसके साथ जो ओनलाइन एजुकेशन दी जारही है बच्छों को स्कूल की तरफ से प्राइवेट स्कूल की तरफ से सभी बच्चों को देनी होगी अगर कोई parent फीस नहीं दे पा रहा है तो उनके बच्चों का नाम online teaching से नहीं हटाया जाएगा उनको online facilities नहीं काटी जाएगी ये आदेश दिये साथ में कोई भी school transportation fees नहीं चार्ज करेगा इस दोरान क्योंकि अभी transportation पर कोई खर्चा नहीं है इसलिए transportation fees चार्ज करने की जोट नहीं है एक महीने की fees के अलावा कोई और एक महीने की tuition fees के अलावा कोई भी school वो चाहे private जमीन पे बना है या सरकारी जमीन पे बना है कोई भी school एक महीने की tuition fees के अलावा किसी भी parents से कोई और तरह की fees चार्ज नहीं करेगा ना transport fees चार्ज करेगा ना कोई annual charge करेगा कोई चार्च नहीं लेंगे साथ में ये वी ओडर दिया गया है कि सभी प्राइवेट स्कूलों की चाहे वो सरकारी जमीनों पर बने हैं या प्राइवेट जमीन पर बने हैं ये जिम्मेदारी होगी कि वो अपने सभी स्टाफ को टीचिंग और नन टीचिंग कॉंट्रेक्ट का हो या आउट्सोर्स किया हुआ हो सभी स्टाफ को समय पे सेलरी उपलत कराएंगे अगर किसी तरह का उनके रेवेन्यूज में कोई शॉट फॉल है तो जो अपनी पैरेंट संस्था है उससे पैसा लेके पूरा करेंगे लेकिन पैसे की कमी की वज़े से किसी स्टाफ की सेलरी नहीं रोकेंगे और पैसे की कमी के बहाने पर किसी बच्चे को पढ़ने से नहीं रोकेंगे ये दौनों इंस्ट्रेक्शन्स इस ओर्डर में साफ साफ हैं और यह order दिल्ली स्कूल एजुकेशन एक्ट और नेशनल डिजास्टर मेनेजमेंट एक्ट दौनों के अधिकारों के तहट जारी किया गया है क्योंकि इस वक्त पूरा देश कोरोना के आपता से जूज रहा है पूरे देश में कोरोना को आपदा घोशित करके आपदा कानून ला की जाएगी मैं फिर से समराइज कर देता हूं कि कोई भी स्कूल एक महीने की टूशन फीस के अलावा किसी भी तरह की और फीस चार्ज नहीं करेगा ना ट्रांस्पोर्टेशन फीस ना कोई और अनुल चार्जिज ना कोई कोई भी स्कूल सिर्फ इस वज़ह से कि कोई बच बिना सरकार की अजाज़त के कोई फीस नहीं बढ़ाएगा, जो फीस पहले से थी, उसी को अलाव किया जाएगा, उसके अलावा बढ़ी हुई फीस नहीं चार्ज की जाएगी किसी भी स्कूल में, और साथ साथ सभी स्टाफ को कॉंट्रेक्ट हों, या आउट्सोर्स किये गए हों, पर्मानेंट हों, टीचर्स, नॉन टीचर्स, सब की सेलरी समय पे दी जाएगी, उसके लिए जरूत पड़े, तो अपनी पैरेंट्स नस्था से पैसर लेके दें, और जो इसका पालन नहीं क करेगा, उसके खिलाफ कारवाई की जाएगी.